शहर को स्वच्छ और सुन्दर बनाए रखने की दिशा में भिलाई निगम सतत कारे कर रहा है और इसी कड़ी में अवयत पोस्टर एवं पॉंपलेट होडिंग्स जैसे प्रचार सामागरी हटाए जा रहे हैं इस पर भिलाई निगम प्रति दिन कारवाई कर रहा है निगम आयूत के आदेश के परिपालन में निगम का अमला, सडक किनारे तथा विद्दूत पोल में लगे अवयत प्रचार सामागरीयों को हटाने की कारवाई कर रहा है इसी के साथ ही डिवाइडर के उपर लगे हुए अवयत प्रचार सामागरीयों को भी हटाय जा रहा है शहर के प्रतेग वाट छेतर में इसी प्रकार की कारवाई की जा रही है बिनानुमती के सरकारे संपत्तियों पे प्रचार सामगरी लगाने वालों को नोटिस भी जारी किया जा सकता है वही जुर्माने भी वसूला जा सकता है इधर वैशाली नेगर शेतर अंतरगत वाट करमांग 14-15 में कबाड़ी वालों के द्वारा दो स्थानों पर सडग बाधित करते वे वहान खड़ी कर दी गए थी दोनों ही कबाड़ी वालों से करमशा 3000 एवं 5000 कुल 8000 रुपे जुर्माना वसूला गया कहां गया है कबाड़ी वैसाई है उनके द्वारा जो है वहन काफी समय से रखकर सडग बाधा किया जा रहा था तो इन दोनों से जो है अवैध होल्डिंग पोश्टर प्रचार समगरी के विरुद निगम ने सक्त कारवाई का रवया अपनाया है आगे भी इसी प्रकार की कारवाई जारी रहेगी ग्रेंड एसीन न्यूस के लिए भिलाई से संतो शर्मागरी पोर्ट